बिग बॉलिवूड स्क्रीन ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उबर एक ही लिफ्ट में चड़े गाई जेनिफर से मिलते उसे कमफटेवल फिल कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाई ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तब ही अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने अलाम विग्रा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वक नहीं कर रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरी में वे विग्रा करते हैं पर दूसरे साइड पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस lift में ये 5 दिनों के लिए trapped है Friday, Saturday, Sunday और 2 दिन की छुट्टी थी Guy ने Jennifer को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस lift के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है Jennifer ने कहा कि कभी-कभी ये lift आवाज करती थी शायद इसी वज़े से stuck हो गई है Guy को अचानक से idea है कि lift के उपर से ये exit हो सकते है हर lift में exit होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी height नहीं थी फिर वो चुक कर Jennifer को उपर की ceiling चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी open नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत try किया पर कुछ भी नहीं हुआ एक गंटा बीथ गया और Jennifer realize करती है कि अब उसकी flight उसने miss कर दिया है वो गुस्सा हो गे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगे उसे प्यास लगी थी तो गाया ने उसे अपनी बॉटल दी जेनिफर उसका पानी पीने से मना कर दिया पर गाया ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम decide करो वो मजाग में कहता है wine की बॉटल open करने के लिए मेरे पास opener भी है जेनिफर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक opener दिखाया इस पहले दोनों बहुत अस्ते है उसने विरबानी पी लिया था वो गाय को as a gesture एक चौकलेट दे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़ एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ पर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंटे बीट गए थे उसे पी करना था पर गाय के सामने इस तरीके से टॉलेट करना है उसे अजीब लगता है गाय ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शर्म करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लिए गएती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लिफ में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुमारी कोई भी गर्ल्फेंड वेगरा नहीं जो तुम अगर घर पर ना हो तो पुलिस को कॉल करकर तुमारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर wine की bottle खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे की drawing बनाने लगते है गाय ने जैनिफर की बहुत ही अच्छे से drawing बनाई थी पर जैनिफर उसके एक funny से drawing बनाती है जैनिफर को इसके लिए बुरा लगा और गहती है तुमने मेरी जो picture बनाई इसे मेरी profile picture रहूंगी बाते करते करते खाने पर discuss करने लगते है तुने भुगे थे तो जैनिफर ने कहा कि subject हम change करते है अलग-अलग topic पर discuss करते हुआ एक दूसरे के partner के साथ crazy story बताने लग जाते है जैनिफर गहती है कि एक बार में मेरे boyfriend के साथ library में intimate हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शैमा रहा था पर बात में हो गहता है कि मेरी एक cover कर दी हम एक बार drive उपर गए थे वोई पर intimate हुए थे ये सब बताते हुए उसे जैनिफर के लिए feelings आगी जैनिफर को भी इससे कोई भी problem नहीं था फिरे दोनों यही पर intimate हो जाते है intimate होने के बाद गाई ने जैनिफर से गा ये तुमारे प्यार में बढ़ सकता हो ये पाद जैनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उससे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात में बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवेर चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुम्हें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुम्हें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जेनिफर को जुट कहा था कि इसी बिल्डी में अकाउंटेंट है उसने कन्वेस किया कि सब कुछ मैंने प्लान किया था वो जेनिफर के साथ एक दूसरे को जानने के लिए चांस चाता था वो चाता था कि जेनिफर उसे पहजाने इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो अपने बॉकिट से चावी निकालता है और ये लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उसमर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी किया इसके लिए तुम्हें भुगदना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंट कर दी जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दी है पर गाये ने उसे पकड़ लिया जेनिफर स्ट्रगल करते हो लिफ्ट की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब ये एक्चॉल में इस लिफ्ट में फस्स गए थे जेनिफर गुसा होकर अपने शू से गाय को अनकॉंशेस कर देती है उसे चेक करने के लिए आई पर गाय कॉंशेस था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जेनिफर के होश में आने के बाद गाय उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहाँ लिफ में हमारे बीच में कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए प्रैक्टिकली हमारी पूरी रिलेशन्शिप इस लिफ्ट में हो गए हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और ब्रेक अप भी हो गया जनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी तो उसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लाया था कि गाई ने चेक किया इसमें एक अच्छा सा शर्ट है जो गाई पहन लेता है गाई के बास भी गिफ्ट है जिसमें सीगार लाइटर और एक कटर है गुस्से में गाई ने लिफ्ट का एक लाइट तोड़ दिया फिर उसे आइडिया आता है कि या लाइट बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसने चछत पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिवर से गहता है कि तुम मुझे सपोर्ट दो मैं उपर जाकर इस लिफ्ट को खोल दूँगा जैनिवर उस पर बिलिउनी करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुमें उपन कर दूँगी गाई को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जनिवर ने कही वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूंगी गाई भी फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जनिवर उपर आके उपर आने के उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जनिवर जड़ा ज़ादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़ने वाली थी तब नीचे से गाय आया और उसे पकड़कर फ्री से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जेनिवर होश में आ गए लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फाइर अलाम को नो डिस्क किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वर्ग नहीं करेगा हमें बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जेनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुम्हें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस ने का तुम सब कुछ अभ कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जेनिफर उसे बहुत ही बुरी तरीके से हट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जेनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यों गाय कहता है कि मैं में हर रोज तुम्हें देखता था, तुमा बहुत ही ब्यूटीफूल थी, पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो, इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोज नहीं कर पाता, मैं हमेशासे सिकुरिटी गार्ड नहीं था, मैं actual में एक अकाउंडन था, और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुमें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिडेंट हो गया उस पर चार्जेस लगे पर गाये के पास बहुत सारे पैसे थे तो 6 मन्स में वो बहार आ गया पर चुट्टि को छट डिखाने के लिए। वो रोडुश करता है कि गाये आस पास कही भी नहीं है उसे कैमेरे में जैनिफर और गाये को लिफ्ट में लेखा वो जल्दी से उनकी हल्प करने के लिए पहुच गया फ्रेन आया और लिफ को ओपन करने की कुशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस जाता है तभी गाय जेनिफर पर हमला करकर उसे बेहोश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरुएत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉड़ी रख देता है जेनिफर को ले जाकर अपनी काड़ी की ट्रंग में टाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो इसके बॉड़ी फ्रेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड जला सस्पिशेस होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ली कर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेकरा डाल कर जेनिफर की बाड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत ज़्यादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडिस बिर में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डालती है इसे के साथ ये मूवी एंड होगा